शुरू किया जाए तो सभी एक बार अपना नाम कमेंट कर दीजिए और मुझे थोड़ा सा एनर्जी मिल जाए कि हाँ आप आ गए हो, हाँ, तो मैं थोड़ा और बेहतरीन कर पाऊँ। देखिए, सबसे पहले तो ये समझना है आज कि पढ़ना क्या क्या है। हम्म, क्या क्या पढ़ना है पहले ये समझना है, पढ़ाई शुरू करनी बाद में। आप सभी मुझे सुन पा रहे हो? हाँ, कमेंट में सबका देख रहा हूँ। निशांत कुमार सिंह, मोहम्मद आतिफ, विशाल गुप्ता, नरेश और मोनिका कुमारी, ब्लॉगिंग यूपीएससी, अभिषेक सिंह, मुर्मू कुमार, हर्षित, पूनम भारती, निखिल सक्सेना, सोनू चौरसिया और चंचल प्रजापति, अमरेंद्र कुमार, लोकेंद्र यादव, श्वेता गोला, जाट संगवान, पिंकी पटेल। देखिए मुझे इंग्लिश थोड़ा कम आवत है वो, तो नाम वाम हो सकता है गलत पढ़ते हैं, अलग बात है वो, ठीक है। तो सबसे पहले क्या क्या पढ़ना है, मैं पढ़ाता कहाँ हूँ, कहाँ से शुरू करता हूँ, ध्यान दीजिएगा। जोड़ घटाना गुणा भाग से। सभी ये बताइए कि ये तो आप कर लोगे कि नहीं, हाँ या नहीं, ईमानदारी से बताना, दिल पे हाथ रख के बताना। इसको भी अगर आप नहीं कर पाओगे तो मैं ये भी बताऊंगा। मैं यहीं से शुरू करता हूं, बिल्कुल जीरो से। लेकिन एक चीज और है, इस बैच में मैं कुछ अलग करना चाहूंगा। अलग का मतलब क्या है? अलग का मतलब मैं ये करना चाहूंगा इसमें कि जोड़ घटाना लगभग लोगों को आता है, तो मैं इसमें क्या करना चाहूंगा पता है, इसमें मैं प्रतिशत से शुरू करूं तो बेहतर रहेगा, लेकिन उसके पहले क्या क्या पढ़ना है वो बता दूं तब, ठीक है। संजना आ रहा समझ में? सबको आ रहा है ना? नाम कमेंट करिए फटाफट अपना। अरे बोलने में काहे को शर्म लग रही, नहीं आता तो बोल दीजिए ना। कोई कहते ना गौने दुल्हन थोड़ी आई आ, बोला ना, ये कहावत है, मतलब मैंने सुना है पहले आज ही लोग कहा करती थी। <laughs> चलिए, तो इसको आप लोग जोड़ लेंगे। इससे और छोटका सवाल एक ही होता है, ये ये और छोटका है, मतलब ये हासिल वाला नहीं है, वो हासिल वाला है। इसको तो सब कर लेंगे, अब इसको भी नहीं कर पाएंगे। बचवा आपका कहेगा जा मम्मी का पढ़ू तू, हाँ पापा तो घोर बेइज्जती होगी। सात पांच बारह दो हासिल एक तीन तीन छह एक सात। देखिए एक्चुअली math पढ़ना सिर्फ पेपर के लिए नहीं, math पढ़ना बहुत जरूरी है, बाद में बड़ी बेइज्जती होती है आपका। अगर बचवा कक्षा छह सात में पहुंच गया और स्कूल कॉलेज जा रहा है और गुरुजी ने उसको परसेंटेज निकालने को दिया है और कह रहा मम्मी मम्मी प्रतिशत आवत है आपका, कहे ना बचवा हमें तो नहीं आवत, कहे जा मम्मी बन गऊ लेकिन इतना छोटा सवाल ना आवत। तो सोचो अंदर से कितनी बेइज्जती होती है ना कि मम्मी तो बन गई लेकिन सवाल छोटा सा नहीं आ रहा है। जैसे अगर मान लीजिए कि आपके बच्चे को या किसी को ऐसा सवाल मिला है छोटा सा कि 720 का अस्सी परसेंट बताइए। और आप नहीं कर पाएँगे तो कितनी बेइज्जती होगी। तो कम से कम परीक्षा के लिए, नौकरी के लिए नहीं। देखो, परीक्षा हो या ना हो, नौकरी मिले या ना मिले, शादी ब्याह लगभग ज़रूर होगा, हर किसी का होगा। हाँ क्योंकि उसके बिना तो काम चलने वाला नहीं है, भारत की आबादी ऐसे नहीं घट रही है है ना? तो कम से कम इसके लिए तो पढ़िए, मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ। चलिए तो पहले बात करते हैं पढ़ना क्या क्या है। चैप्टर का नाम बहुत से बच्चे आ, या फिर बच्चे वाले पूछते हैं कि क्या क्या पढ़ाएँगे आप इसमें, क्या क्या होने वाला है। तो मैं पहले वो दिखा देता हूं कि ट्रेलर देख लीजिए क्या क्या चलेगा इसमें। देखिए हमारा जो बेस रहेगा वो कंपटीशन वाली मैथ को लेकर के ही रहेगा। एक बुक में दिखा दे रहा हूं थोड़ा प्रचार के तौर पे, कंपटीशन वाली मैथ को लेकर के ही रहेगा क्या क्या पढ़ना है। आ, लेकिन इसमें ध्यान ये रखना है कि हम आपको बिल्कुल शून्य से पढ़ाएंगे, जमीन से उठे हुए आदमी हम। आपने नहीं देखा होगा तो PVRstudy की हिस्ट्री, हिस्ट्री आप PVRstudy channel देखिएगा, हिस्ट्री आप PVRstudy, उसमें देखेंगे हमारी रियल में औकात क्या है। चलिए आगे क्या क्या पढ़ना है, यहां पे मैं लिखूं या इधर? ठीक है, मैं इधर साइड लिख देता हूं, यहां पे दिख रहा है ना सिलेबस में क्या क्या पढ़ाऊंगा, जिसे पाठ्यक्रम बोलते हैं। सबसे पहले तो हम आपको जोड़ घटाव गुणा और भाग पढ़ाएंगे, बिल्कुल जीरो से पढ़ाएंगे। एक्स वाई जेड एग्रीकल्चर, ठीक है, मोहम्मद आतिफ वेरी गुड, बहुत अच्छे। सुनो भाई, बार बार ये कमेंट कॉपी पेस्ट वालों को थोड़ा सा इनको डाउन करिए। जोड़ घटाना गुणा भाग पढ़ाएंगे, उसके बाद हम आपको वर्गमूल घनमूल पढ़ाएंगे। सुनते जाइएगा क्या क्या पढ़ाऊंगा। जोड़ घटाना गुणा भाग, उसके बाद वर्गमूल घनमूल। लिख दूं कि ऐसे सुन लेंगे? सिलेबस लिखूं या सुन लेंगे ऐसे? टाइम रहेगा रोज रात नौ बजे लाइव, और रात नौ बजे जो नहीं देखेगा बाद में नहीं देख पाएगा। दो चार क्लास भले देख पाए, बाद में मैं सारी क्लास यूट्यूब से हटा दूंगा। इसलिए रात नौ बजे सब कुछ छोड़ करके आओ, खाना पीना मत खाओ, तुम कुछ भी करो लेकिन क्लास में आओ। चलो सबसे पहले जोड़ घटा गुणा भाग, ओके। सबसे पहले मैं ये पढ़ाऊंगा जोड़ घटा गुणा भाग। दूसरा नंबर क्या पढ़ाऊंगा, जब आपको जोड़ घटाना गुणा भाग आने लगेगा तो वर्गमूल और घनमूल।
ये एक अलग चीज है, बिल्कुल टेंशन मत लेना। हम्म, जिसे इंग्लिश में सुन लीजिए addition, subtraction, multiple and division बोलते हैं, ठीक है। इसे square root and cube root बोलते हैं। इसके बाद हम आपको पढ़ाएंगे घातांक और करणी, जिसे सर्ड्स एंड इंडिसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? घातांक और करणी। थोड़ा सा मैं ट्रेलर देता जाऊंगा, भागना नहीं, देखना मगर प्यार से। देखिए दोनों का एग्जाम्पल समझ लीजिए। जोड़ घटाना तो आपने देख ही लिया, सभी जान रहे हो। वर्गमूल घनमूल में ऐसे मैं आपको पढ़ाऊंगा, जैसे क्वेश्चन दे दिया मैंने कि चचा छत्तीस का वर्गमूल कितना हुए हो, कर लोगे? हर कोई कर लेंगे ना? हम्म, पक्का कर लोगे, ठीक है, कोई बात नहीं। मैं ऐसे भी क्वेश्चन आपको दूंगा कि चचा लोग ये बताओ भैया 3.43 का वर्गमूल कितना होगा। ये सब मैं सिखाऊंगा एकदम सुनने से। एक होती भाग विधि, एक होती है गुणनखंड विधि, तो मैं दोनों विधि बताऊंगा, ठीक है। गुणनखंड विधि में क्या होता है, जोड़े बना बना के काम चला लेते हैं। अब जिनके जोड़े ना हो वो क्या करेंगे, हमारे जैसे जो अकेले हों वो फिर दूसर का विधि में चलेंगे, भाग विधि में, ठीक है। घातांक और करड़ी वाला कैसे पढ़ेंगे? घातांक और करड़ी वाला ऐसे पढ़ेंगे, जैसे देखिए इसका एग्जाम्पल, जैसे सात के ऊपर यहाँ तीन लगा है, इसकी चुरकी पे दो लगा है, और इसका अगर मान पूछ लें तो कितना आएगा बताओ। इस तरह के सवाल सुपर tet में, ssc में, रेलवे की परीक्षाएं होती, देखो कहीं ना कहीं बीच में कैलकुलेशन में घुस जाते हैं, लोग कक्का जैसे मुंह फैला देते हैं, नहीं कर पाते। समझ रहे हो ना, कुछ जाग रहे हो ना, बुझा रहा कहो तो सुनिए। घातांक के नियम से यह होता है कि अगर इनके खोपड़ी पे घात और इनके खोपड़ी पे घात ऐसे लगी हो, एक और लगा लो, कम लग रही तो ये लो, तो इसका नियम यह होता है कि इनकी घातों का आपस में गुणा कर लिया जाता है। ये तीन दूना छह चौक चौबीस, इसको हल कर लेंगे, बस यही आंसर हो गया। चंचल प्रजापति आ रहा समझ में? अमन खान बाबू अभी सिलेबस हो रहा है, अभी हम सिलेबस से आपका परिचय करवा रहे हैं, अभी हम कुछ ना पढ़ा रहे हैं। आज हम आपको सिलेबस से परिचय करवाएंगे कि जो ये नई सीरीज पंद्रह अगस्त से चल रही है, आजादी के अमृत महोत्सव से, इसमें आप क्या-क्या पढ़ेंगे। ये टोटली आप पे डिपेंड करता है क्लास को आप कितना शेयर करेंगे। अभी सौ प्लस बच्चे नहीं हुए हैं, जितना ज्यादा रिस्पांस आपकी तरफ से आएगा उतना ज्यादा हम बेहतरीन आपको देने की कोशिश करेंगे। तो आप क्लास को खूब शेयर करेंगे दबा के। चलो तीसरे चैप्टर के बाद चौथे चैप्टर में क्या पढ़ेंगे, ध्यान दीजिए। इसके बाद आपके चच्चा लोग आ जाते हैं लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्तक, जिन्हें बोलते हैं एलसीएम और एचसीएफ। इनके क्वेश्चन हर एक परीक्षा में आते हैं एलसीएम एचसीएफ के।
बताओ, सभी कर लेंगे ना? जैसे अगर मैं क्वेश्चन देता हूं एक छोटा सा, इसके पीछे एक लॉजिक है, तीन पांच दो सात का एलसीएम क्या होगा बताइए, जवाब दीजिए, एक सेकंड में आ जाएगा। कितना आएगा वो? बहुत आसान है, इसका एलसीएम 210 आएगा। कैसे? कुछ भी नहीं करना है। ये सभी संख्याएं ऐसी हैं जिनके कोई भी फैक्टर आपस में कॉमन नहीं है, अगर वन को छोड़ दिया जाए। अगर ऐसी संख्याएं होती है उनका एलसीएम सदैव उनका गुणनफल होता है। समझ रहे हो? कितनी भी संख्याएं दी गई हैं, अगर उनमें कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो उनका गुणनफल उनका एलसीएम होता है। तीन पचे पंद्रह दूना तीस, सत्य दो सौ दस। एक चीज और सुन लीजिएगा, इसी में लगे हाथ, इनका एचसीएफ जो होता है वो हमेशा वन होता है। अगर ऐसी संख्याएं हैं जिनमें आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो उनका एचसीएफ हमेशा वन होता है। एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, इसका मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, जिसे हिंदी में लघुत्तम समापवर्त्य बोलते हैं। आ, ऐसे हिंदी वाला लास्ट वाला सुनिए, समापवर्त्य, लघुत्तम, लघुत्तम तो लिख ही लोगे, लिखे देता हूं, ये लघुत्तम समापवर्त, और ये महत्तम समापवर्तक होता है, याद रखना। एचसीएफ पढ़ना है तो भैया बाबू क्लास को पूरा देखिएगा। जितना देर तुम शॉर्ट वीडियो और रील को ऐसे ऐसे और ऐसे ऐसे करने मोबाइल में बिता देते हो ना, इस क्लास में लग रहा होगा बड़ा टाइम खराब हो रहा, छोटा छोटा पढ़ा रहे हैं, बर्बाद हो जाते हो जब मोबाइल में घुस जाते हो उसी में, तो नहीं, कम से कम देखो कुछ सीखने को मिलेगा, जाना नहीं, मैं इसलिए बोल रहा हूं। चलो, इसका मतलब होता है highest common factor, highest common factor याद रखें, ये मल्टीपल होता है, ये फैक्टर होता है, दोनों बहुत अलग अलग होते हैं, ठीक है। इसको जीसीएफ भी बोला जाता है कहीं कहीं, लेकिन सी लगाना बहुत जरूरी है। अगर इसे तुम जीएफ बना दोगे तो फिर ये बहुत डेंजरस नाम हो जाएगा, समझ रहे हो? तो वो चीज नहीं है जो तुम सोच रहे हो, ना ना ना। तो ये कभी कभी ऐसे खतरनाक कमेंट आ जाते हैं। जी मतलब होता है ग्रेटेस्ट, जो तुम सोच रहे हो वो नहीं। कॉमन ये फैक्टर है, फ्रेंड नहीं, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर मतलब दोनों का एक होता है। एक छोटा सा एग्जांपल समझ लीजिए, एक छुटका सा एग्जांपल समझ लीजिए, एलसीएम और एचसीएफ में क्या अंतर होता है। मैं आपको सिलेबस बता रहा हूं, इसे नजर में रखिएगा, पढ़ा नहीं रहा हूं, ठीक है। चलिए सुनिए, एलसीएम और एचसीएफ में क्या अंतर होता है समझ लीजिए। अगर आप math सीखना चाहते हैं तो इस सेशन को एंड तक देखेंगे, छोड़ के नहीं जाएंगे। आज आपको math क्या चीज है वो समझ में आएगा। हो सकता है अब तक आपने ना समझा हो, लेकिन आज से आ जाएगा, पक्का आ जाएगा क्या चीज है ये math, ये math भी क्या चीज है। देखिए सुनिए, जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, दो और चार का एलसीएम और एचसीएफ दोनों। देखो भैया समझो, एलसीएम वो गिनती होती है जो इन दोनों से कट जाए पूरी तरह से, समझ रहे हो? एलसीएम वो नंबर होता है जो इन दोनों से पूरी तरह से कट जाए और छोटा से छोटा गिनती हो। तो अब बताओ कौन सी ऐसी गिनती है जो दो से भी कट जाएगी, चार से भी कट जाएगी? बताओ वो कौन सी ऐसी गिनती है जो दो से भी कट जाए और चार से भी कट जाए? ए चचा, दो से तो दो कट जाएगा लेकिन चार नहीं, चार नहीं कटेगा। क्यों? कट तो जाएगा, मतलब इन दोनों से कट जाए वो गिनती जो हो वो इन दोनों से कटे, ऐसा नहीं कि उस गिनती से दोनों कटे। तो इसका पहला आंसर होगा चार, क्योंकि चार में आप चाहे दो से भाग करो चाहे चार से करो, पक्का कट जाएगा। दूसरा गिनती आठ भी होगा, भाई आठ भी तो दो से कट जाएगा, चार से भी कट जाएगा ना। बारह भी हो सकता है, कहो हो सकता है ना। सोलह भी हो सकता है, क्यों हो सकता है कि नहीं? सुनो फिर इधर साइड में, अब इनका एलसीएम ये सब काहे नहीं होता, एक ही काहे होता है? क्योंकि इसका नाम था लीस्ट कॉमन मल्टीपल, छोटे से छोटा गुणज ना। तो सबसे छोटा कौन है इस लाइन में? अभी और भी हो सकता बहुत सारा, सबसे छोटा चार है, इसलिए इसका एलसीएम क्या है? चार है। बाकी mathematics के रूल से मैं बाद में सिखाऊंगा, अभी मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूं कि एलसीएम और एचसीएफ में क्या अंतर है, समझ में आया ना? एलसीएम वो छोटी से छोटी गिनती होती है जो दी गई संख्याओं से भाग करने पर कट जाए पूरा पूरा, दी गई दोनों संख्याओं से भाग देने पर पूरा पूरा डिवाइड हो, कंप्लीटली डिविजिबल हो, जीरो रिमाइंडर आए, वो एलसीएम होती है। एचसीएफ क्या होता है आप कहोगे? एचसीएफ क्या होता है भैया हो? एचसीएफ वो छोटी से छोटी गिनती होती है जो इन दोनों को काट सके। नहीं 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 नहीं, छोटी से छोटी ना रे बाबा, बड़ी से बड़ी, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। हाईएस्ट मतलब मैक्सिमम, ऐसा कौन सा फैक्टर है जो दोनों में कॉमन हो, हाईएस्ट, बड़े से बड़ा। तो बताओ क्या है, बोलो फटाफट।
दो है ना वो? क्यों? क्योंकि दो, अब इसमें देखो उल्टा है, इसमें इधर को तीर आ रही थी, यानी इन दोनों से बार बार इसमें भाग देना था, लेकिन इसमें उल्टा है, इसमें इन दोनों में इससे भाग देना होगा, ये इन दोनों में इससे भाग देना होगा, इसमें तीर इन गिनती की तरफ है, यानी दो में हम इस दो से भाग करेंगे तो जीरो आएगा, चार में भी जब हम दो से भाग करेंगे तो जीरो आएगा, और दो से कोई ऐसी बड़ी संख्या है नहीं कि जो दोनों को काट सके। अगर तुम चार रख दोगे यहां पर तो चार से चार कट जाएगा, लेकिन चार से दो तो नहीं कटेगा ना। समझ में आ रहा है ना? हाँ आ रहा ना समझ में? तो फटाफट आप समझ गए होंगे कि एलसीएम एचसीएफ में क्या अंतर है। बिल्कुल जो रील्स वाले हैं वो लोग ध्यान दें भाई, रील्स देख के अपनी रियल जिंदगी ना खराब करिए, समझ रहे हैं ना? रील्स बनाने वाले बहुत कुछ करके बनाते हैं, भले वो अपने घर में पूरा कपड़ा पहनते हैं, लेकिन रील्स बनाते समय वो ऐसा कपड़ा पहनेंगे लगेगा कि ये तो आज मजबूरी में कपड़ा पहन लिए हैं। देखे होंगे, मैं विशेष रूप से गर्ल्स की बात कर रहा हूँ, बहुत सी ऐसी रील्स वायरल होती हैं। ऐसा नहीं कि मैं बहुत भगत हूँ, मैं भी देख लेता हूँ कभी कभी, लेकिन हाँ मिल जाता है तब, मतलब आता है ऐसे, हमारे दोस्त लोग हैं कुछ कमीने भेज देते हैं तो मैं उसमें पीछे नहीं रहता हूँ, लेकिन मैं वैसे नहीं देखता जल्दी से, क्योंकि टाइम नहीं मिलता ऐसे, समझ रहे हो ना? तो मैं भी सीखता हूँ वहाँ से कुछ ना कुछ, वो आपको बताता हूँ। तो ये ना करें। और उन सभी महान आत्माओं से निवेदन है कि अपनी, कहते हैं ना वो एक मैंने कहीं देखा था कोई बाबा का, कि इंसान अगर अपनी जिंदगी में सबसे घटिया कोई काम कर सकता है, सबसे घटिया से घटिया काम, तो वो अपनी जिस्म की रोटी खा सकता है, मतलब दिखा करके या बेच करके। तो कुछ लोग वो भी कर रहे हैं आजकल, चाहे वो दिखा करके कमा रहे हैं, चाहे वो किसी को सौंप करके कमा रहे हैं, लेकिन वो है घटिया काम। चलिए आगे, बुरा नहीं मानिएगा मेरी बात को, लेकिन ये सच्चाई है। अगला चैप्टर पढ़ेंगे जो वो है सरलीकरण, जिसे बोलते हैं सिंप्लीफिकेशन। क्या बोलते हैं? सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन अगला हम चैप्टर में पढ़ेंगे पांचवें में। और मुझे लग रहा है काफी लंबा हो जाएगा यार, ये काफी लंबा हो जाएगा अगर ऐसे समझाऊंगा एक एक चैप्टर तो। मैं पहले सिलेबस बता देता हूं, नहीं तो बहुत लंबी क्लास हो जाएगी समझाने में। हम्म सरलीकरण का मतलब ऐसे समझ लीजिए आप, जैसे मान लीजिए यहां पर मैंने लिख दिया 128 और यहां पर मैंने लिख दिया आपका चौसठ, ठीक है। तो सरलीकरण का मतलब एक लाइन में समझ लीजिए, हम्म अगर इसे हमें सरल करना है, कहा जाए सिंपल करना है जितना हो सके, तो इसे हम दो तरीके से कर सकते हैं। सुनिए, पहला तरीका यह है कि हम इसे दो से काटें तो दो छंग बारह, दो चौक आठ, फिर दो से काटें बत्तीस आया, यानी ऊपर चौंसठ नीचे बत्तीस आया। अब फिर फिर से हमने इसे दो से काटा, समझते जाना, ये मैं सिंप्लीफिकेशन का मतलब बता रहा हूं आपको। फिर दो से काटोगे, हम्म, एक नया प्रोडक्ट बना ये, फिर दो से काटो, भाई ये तो मैं ऊब गया इसको काटते काटते। अभी भी ये दो से कट सकता है, काट ही देता हूं काहे को, फिर काटो, यानी टू अपान वन आया ना। लेकिन ये है उन लोगों के लिए जिनको सरलीकरण नहीं आता, वो इतना लंबा करते हैं, समझ रहे हो? जिनको सरलीकरण नहीं आता वो इतना लंबा करते हैं। अब देखो सुनो, जिनको सरलीकरण आता है वो कैसे करेंगे, ये तरीका नहीं करना, ये गलत है। सरलीकरण में हम आपको सिखाएंगे कि आपको इतना लंबा नहीं करना है परीक्षा में, नहीं तो जिंदगी छोटी हो जाएगी, क्वेश्चन बड़े हो जाएंगे, तो क्वेश्चन बड़े ना होने पाए। सरलीकरण में हम आपको सिखाएंगे कि आपको एक लाइन में कैसे इनको सिंप्लीफिकेशन करना है। जैसे 128 था, 64 था, तो मेरे भाई हम आपको ये बताएंगे कि आप 128 और 64 का एचसीएफ निकालोगे, इनका जो एचसीएफ है उनसे आप भाग करोगे, हम्म, तो इनका एचसीएफ 64 होगा मेरे भाई, तो 61 वन जा और 61 टू जा, यानी टू अपान वन आया। बोलो ये दूसरा तरीका सही है कि पहला सही था? एक लाइन में आया ना। ये है आपका सिंप्लीफिकेशन में जो आप सीखोगे कि आपको इतना लंबा नहीं करना है, नहीं तो लड़के बच्चे आ जाएंगे, कहेंगे पापा बस कर, आप बहुत पढ़ लिया, बुढ़ौती आएगा ना, समझ रहे हो ना। ये तो एक छोटा एग्जाम्पल था और बड़े बड़े गिनती मिलेंगे, उनको आप ऐसे दुई दुई काटते रहोगे काटते रहोगे ना, जिंदगी बीत जाएगी। तो इसलिए ये सीखना है इसमें सरलीकरण में, ठीक है। किसी को कोई डाउट, एनी डाउट तो बताओ। नहीं आ, हमारी बातें आपको समझ में आ रही तो मैं भी एक बार देख लेता हूँ। भैया पढ़ लो बाबा, पढ़ लो पढ़ लो, नहीं तो यहाँ ना बहुत लपाटा लपाट पड़ता है जो नहीं पढ़ रहा है फालतू में देख रहा हूँ बकैती करे जा रहा है। अगला पढ़ेंगे साधारण भिन्न, साधारण भिन्न पढ़ेंगे मतलब सिंप्लीफिकेशन। जो डिस्टर्ब करने वाले हैं उन्हें यहाँ से हटा दीजिए क्लास से। आप लोग सुन रहे हो भैया? कहा चाचा सुना था ना, जागा रहा सो ना। जो फालतू बातचीत वाले हैं इनको हटाइए यहाँ से, बिल्कुल हटाइए, एकदम से हटाइए। चलो तो अब क्या करना है, आ, सुनना इधर साइड में। अगला पढ़ेंगे भिन्न यानी फ्रैक्शन।
क्या पढ़ेंगे? फ्रैक्शन। लिखिए साधारण भिन्न। अगला आप पढ़ेंगे साधारण भिन्न। साधारण भिन्न जिसे इंग्लिश में बोलते हैं सिंपल फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं? Simple fraction. अब देखिए फ्रैक्शन में आप बहुत चीज पढ़ेंगे, जैसे भिन्न क्या है, एक थोड़ा सा ट्रेलर देख लीजिए। अभी आप सभी जानते हो चौदह फरवरी को आप लोग काफी अच्छे से त्यौहार सेलिब्रेट करते हो, सबको पता है, अब कोई ज्यादा एक्टिंग नहीं करना, चलो पता है ना सबको। अब मान लीजिए हम लोग के जैसे कोई गरीब आदमी मिल गया, ये एक चॉकलेट है, अब भाई इसमें कईयों को खिलाना है, समझना है यहाँ पे। हम्म, एक चॉकलेट है, इनका मान लीजिए मैंने पार्टीशन में A B C D E कर दिया, ठीक है। तो ये बताइए ये चॉकलेट था जिसके पांच टुकड़े किए गए, अब आप ये बताओ बी को कितना हिस्सा मिलेगा, इसे भिन्न के रूप में कैसे लिखेंगे, जवाब दीजिए। फिटनेस जी आपको पांच मिनट के लिए होल्ड किया गया, आप पांच मिनट सब्र रखिए, फिर पांच मिनट बाद करना, ठीक है, पांच मिनट बाद कमेंट कर पाओगे। बताओ कैसे? देखो मैं बता रहा हूं, टोटल पांच हिस्सा हुआ है ना, तो आप क्या करोगे, पहले पांच लिख लोगे टोटल जितना हिस्सा उसको, फिर ये टोटल का कितना भाग है बताओ, टोटल का कितना भाग है, तो मेरे भाई टोटल पांच हिस्सा हुआ था, मैंने लिख दिया, ये एक है तो है उसमें से, तो एक बटा पांच, यानी आप कह सकते हो बी का जो हिस्सा है कितना है, वन अपान फाइव, कितना है, वन अपान फाइव। समझ में आया? अगर इसमें एक चीज आपसे और पूछ लिया जाए, वैसे लगभग आप लोग कर लोगे, जाने दो, अब ज्यादा इसमें नहीं बताऊंगा, जब मैं क्लास पढ़ाऊंगा इसको डिटेल में तब आपको बेहतरीन समझाऊंगा, अभी तो एक ट्रेलर था, ठीक है। अगर मान लीजिए डी और ई ये दोनों मिल करके आपस में खाते हैं, कहते हैं हम एक कम लेंगे, थोड़ा सा मजा नहीं आ रही, तब इनको भिन्न के रूप में कैसे लिखोगे? टोटल पांच भाग हुए थे ना, तो पांच ये दोनों ने मिला के अपना दो हिस्सा एक में कर लिया, तो दो बटा पांच। समझ में आया ना? ये है भिन्न, इसे क्या बोलते हैं, फ्रैक्शन बोलते हैं। इसी में लगे हाथ ये भी देख लो, इसे उचित भिन्न बोलते हैं, जिसे प्रॉपर फ्रैक्शन कहा जाता है, और इसे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बोलते हैं। कहोगे ये क्या है, तेरह बटा पांच को ही इम्प्रॉपर बोलते हैं? नहीं, जिस भिन्न का हर छोटा हो अंश बड़ा हो वो इम्प्रॉपर या अनुचित भिन्न कहलाता है। जिसका हर बड़ा हो अंश छोटा हो वो प्रॉपर या उचित भिन्न कहलाती है। इसे और भी कुछ नाम बोलते हैं, वो मैं बताऊंगा जब क्लास डिटेल में चलेगी। अभी मैं आपको सिलेबस समझा रहा हूं, पढ़ना क्या क्या है।
और आपकी ज़िम्मेदारी है क्लास में सौ प्लस बच्चे बना के रखना। अगर हंड्रेड प्लस बच्चे आप लोग नहीं जोड़ेंगे तो क्लास फिर आगे सिर्फ़ PVR study ऐप पे चलेगी। PVR study ऐप में आप बड़े प्यार से पढ़ते हैं, सात सौ से आठ सौ बच्चे, हज़ार बारह सौ बच्चे एक साथ पढ़ते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं होती क्योंकि वो ज्वाइन किए होते हैं। अगला आप पढ़ेंगे दशमलव भिन्न। क्या पढ़ेंगे? दशमलव भिन्न। ये सब मैं पढ़ाऊँगा इस सीरीज़ में, आज़ादी महोत्सव वाली सीरीज़ में, जिसे इंग्लिश में डेसिमल फ्रैक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? Decimal fraction. अभी रात में आज DELED का भी क्लास है। क्या बोलते हैं इसे? डेसिमल फ्रैक्शन, दशमलव भिन्न। आगे बढ़िए। हाँ, भिन्नों की तुलना, ये कंपैरिजन वगैरह हम फ्रैक्शन वाले चैप्टर में पढ़ा देंगे। इतना पढ़ने के बाद आप तैयार होंगे फिर कंपटीशन लेवल का पढ़ने के लिए। ये अभी कंपटीशन लेवल से नीचे लेवल का था ये। फिर आप कहाँ चलोगे? फिर आप पढ़ोगे संख्या पद्धति, यानी नंबर सिस्टम पढ़ोगे फिर आप। ठीक है भैया, समझ रहे हो ना हो? फिर आप पढ़ेंगे नंबर सिस्टम। अब मैं इसे इंग्लिश में लिख देता हूं, हिंदी में इसे संख्या पद्धति बोलते हैं। मुंह से सुन लीजिए, नहीं तो बाद में कहना कि आप तो इंग्लिश लिख रहे थे, हम तो नहीं जान पाए। अगला चैप्टर आप पढ़ेंगे प्रतिशतता। नंबर सिस्टम में आप ये पढ़ेंगे सम संख्या क्या होती, विषम संख्या क्या होती है, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, धन पूर्णांक, ऋण पूर्णांक, परिमेय, अपरिमेय, सारी कहानी, नेचुरल नंबर वगैरह, ये सब इसी में चलेगा। सबको समझ में आ रहा है तो सभी साथी सेशन को एक बार लाइक जरूर करें, जोरदार लाइक करें। मैं इंतजार कर रहा हूं, अब आप लोग लाइक नहीं कर रहे हो। पहले सभी लाइक करके यस बोलेंगे कि हाँ मैंने कर दिया। चलो, मजा नहीं आ रही है ऐसे, बिल्कुल नहीं मजा आ रही भाई। क्या कर रहे हो आप लोग? हाँ, क्या कर रहे हो आप लोग? बिल्कुल नहीं मजा आ रही, दिल ना तोड़ो यार, टूटा पहले से चटनी काहे को बना रहे हो उसको तोड़ तोड़ के बार बार। चलो फटाफट सभी सेशन लाइक करें, जल्दी करें। प्रिया देवी, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, आप ही का ही तो मुझे इंतजार था, आ गई आप। चलिए नंबर सिस्टम हो गया। अगला आप पढ़ेंगे परसेंटेज, परसेंटेज जिसे हिंदी में प्रतिशतता बोलते हैं। प्रतिशतता अभी मैंने एग्जाम्पल बताया था, जैसे अगर मैं कहूं कि भैया हो दो बटा पांच को प्रतिशत में बदलिए, बहुत छोटा चीजें बता रहा हूं मैं, बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ाऊंगा, इसीलिए मैं इसको दिखा रहा हूं कि कैसे कैसे होगा।
इसे क्या करिए, प्रतिशत में बदलिए। तो देखो प्रतिशत में कैसे बदलेंगे, समझो। प्रतिशत में बदलने के लिए हमेशा सौ से गुणा करते हैं और प्रतिशत का अगर चिन्ह हटाना है तो सौ से भाग करते हैं। इसको परसेंटेज में बदलना है, इसको सौ से गुणा करोगे, सिंपल है, दो बटा पाँच को सौ से गुणा करोगे मेरे भाई तो बराबर चालीस परसेंट आएगा। कितना आएगा? चालीस परसेंट। आप कह सकते हो कि टू अपन फाइव को परसेंटेज में बदलने पर फोर्टी परसेंट आएगा। समझ में आया ना? ये मैं आपको पढ़ा रहा हूं कि आप क्या क्या पढ़ेंगे इस आज़ादी महोत्सव वाली बैच में। तो ये हो गया आपका नौ चैप्टर परसेंटेज। परसेंटेज के सारे क्वेश्चन, सारे दांव पे सिखाने के बाद हम आपको पढ़ाएंगे लाभ और हानि। क्या पढ़ाएंगे? प्रॉफिट एंड लॉस। इस सॉरी का है को भाई, अरे तो ऐसे बोल देता हूं मजाक में। प्रॉफिट एंड लॉस, प्रॉफिट और लॉस ये अनपढ़ गवार लोग भी जानते हैं, छोटा सा बच्चा भी जानता है, सब जानते हैं प्रॉफिट लॉस, है ना। जहां पर हमारा लाभ नहीं होता है, हमारा प्रॉफिट नहीं दिखता है, हम लोग वहां जाते नहीं हैं। ये इंसानों की एक प्रवृत्ति है, समझ रहे हो ना। एक व्यक्ति एक साइकिल, भाई गरीब लोग छोटी सोच रखते हैं ना, एक व्यक्ति एक साइकिल पंद्रह सौ रुपए में खरीदा और उसे अठारह सौ रुपए में बेच दिया, तो बताइए उसे कितने रुपए का लाभ हुआ? हर कोई बता लेगा ना। मैं एकदम छोटा सवाल इसलिए पूछता हूं जिससे आप सीख सकें, मोटिवेट हो सकें। सबको पता है पंद्रह सौ में खरीदा है, अठारह सौ में बेचा, मतलब तीन सौ रुपए का लाभ हुआ है। कितने का? तीन सौ रुपए का लाभ हुआ है। इसमें मैं आपको यह भी बताऊंगा कि प्रतिशत लाभ कैसे निकालते हैं, ठीक है। ये थोड़ा थोड़ा ट्रेलर बता रहा हूं चैप्टर के बारे में, बाकी डिटेल में पढ़ाऊंगा तो एक एक चैप्टर दो दो तीन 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 दिन चलेगा विस्तार से। ग्यारह नंबर चैप्टर में आप क्या पढ़ेंगे? साधारण ब्याज, सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज। देखो मैं हिंदी में भी बोल रहा हूं, सिंपल इंटरेस्ट यानी साधारण ब्याज। इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, जैसे कहा जाए, इसे ऐसे सुन लीजिए। आप लोगों ने सुना होगा बहुत से बैंक भारत देश में है और बहुत से लोग उसमें रुपया पैसा जमा करते हैं। अभी माननीय प्रधानमंत्री जी जन धन योजना लेके आए थे, कहे थे कि सब लोग बैंक में खाता खुलवाओ, चाहे तेरे पास कुछ ना हो, फूटी कौड़ी ना हो, लेकिन बैंक में खाता खुलाओ। उसका लॉजिक क्या था पता है?
उसका लॉजिक ये था कि पहले लोग पैसा रुपया अपने घर में रखे रहते थे, कोई भी बिजनेस व्यवसाय कर रहे हैं तो घर में रखे रहते थे, उसको बैंक में नहीं जमा करते थे, तो सरकार को पता नहीं चलता था कि भाई देश में पैसा भी है, और फिर सरकार टैक्स वैक्स नहीं ले पाती थी, बहुत से लोग चोरी कर ले जाते थे। सरकार ने जुगाड़ लगाया, ऐसा प्रचार किया जन धन योजना का, सब फटाफट गिर गिर पड़े खाता खुलवाने के लिए। उसके बाद क्या हुआ आप देखो, सरकार हर किसी पे टार जला जला के देख रही कै रुपया रखे हो, जैसे जुगाड़ लग रहा है वैसे टैक्स पे टैक्स लगाए जा रही। हम्म, मतलब जिन लोग कमा रहे हैं उनसे, बाकी गरीबों से नहीं। तो हाँ, खाता खुलवाने के बाद फिर अनिवार्य कर दिया, आधार कार्ड से जोड़ो, पैन कार्ड से भी जोड़ो, मतलब तुमको जकड़ लो चारों तरफ से, भागने ना पाओ तुम। तो जो लोग ऐसे टैक्स वैक्स चोरी करते थे, लाखों करोड़ों कमाते थे, उनका इस तरह से मतलब जाल में फंस गए हो। तो मैं बताने क्या वाला था कि बैंक क्यों, मतलब उनको फायदा क्या? आप कहोगे मेरा पैसा जमा करते हैं, उनके कर्मचारी लगे रहते हैं, हमारी गाड़ी भी सुनते हैं, काहे लिए? क्योंकि वो लोन देते हैं। मैं सिंपल इंटरेस्ट बात कर रहा हूं ना, लोन देते हैं। आप ऐसे समझ लो कि अगर आपको एक हजार रुपया का लोन दिए ना, आपसे टोटल कितना वसूलेंगे? बहुत कम, अगर मैं मिनिमम बात करूं, हाँ, एक हजार रुपया का आप कम से कम बीस परसेंट मान लो, बहुत से बैंक बीस परसेंट तक वसूलते हैं आराम से। चलो निकाल के दिखा देता हूं। इधर सुनिए, बैंक क्यों रहते हैं, क्यों मतलब क्यों क्यों हैं ये बैंक, आपसे क्या मिलता ही नहीं। एक हजार गुणे बीस बटा सौ, दो जीरो दो जीरो काट दो, यानी उन्हें दो सौ रुपए का लाभ मिलेगा। आपको भले एक हजार दिया है, लेकिन वो बैंक आपसे बारह सौ रुपये वसूलेगा, तो दो सौ रुपये उसे क्या होगा, लाभ होगा। समझ रहे हो ना? ये जो लाभ हो रहा है यही ब्याज है। यही क्या है, दो सौ रुपए, ये सिंपल इंटरेस्ट है, साधारण ब्याज है। समझ गया ना चाचा कि नहीं समझा? ये क्या है, साधारण ब्याज। अब इसमें एक और आता है चक्रवृद्धि ब्याज। वो क्या होती है, जब ब्याज की भी ब्याज हो जाए। जैसे कहते हैं ना, हमारा एक लड़का है, मतलब बेटवा है, बेटा है, वो क्या बेटा है, लेकिन अगर उसके भी एक बेटा हो जाए, मान लो हम बुढ़े हो गए तो हमारे बेटवा के भी बेटवा होएगा, तो उसको क्या बोलेंगे, नाती बोलेंगे। ऐसे तो बोलते हैं, हाँ शायद नाती ही तो बोलते हैं यार, पोता नाती पता नहीं क्या बोलते हैं, जो भी। तो उसी तरह से ये जो ब्याज हुई दो सौ रुपए, मान लीजिए आपने नहीं चुकाया, नहीं चुका पाए, तो क्या हुआ, अब इसका भी बीस परसेंट ब्याज लेगा वो अलग से, तो इसका बीस परसेंट कितना होगा, कहो, चालीस रुपया होगा ना। हाँ चालीस रुपया, तो यानी अगली बार इस ब्याजिया का भी चालीस रुपया पड़ेगा, यानी इसका तो फिर से एक हजार का दो सौ पड़ेगा ही अगले साल, चालीस रुपया इसका भी पड़ेगा, यानी दो सौ चालीस रुपया पड़ेगा। तो जो ये चालीस हुआ ये चक्रवृद्धि ब्याज है।
समझ में आया ना? ये कहानी है। आया समझ में? फट से समझिए, लिखिए। ये क्या है? चक्रवृद्धि ब्याज। तो अब आप समझ गए इस चैप्टर का ट्रेलर। अभी मूवी तो बाकी है रे बाबा, जब आप रेगुलर क्लास में आओगे तब, रेगुलर क्लास में आओगे तब मूवी देखोगे। चलो आगे बढ़े, ठीक है। सभी क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। कल शाम तक इस क्लास के मिनिमम कम से कम 5000 व्यूज होने चाहिए। अगर 5000 व्यूज नहीं हुआ तो मैं कल अगली क्लास पढ़ाऊंगा ही नहीं, ये भी जान लीजिए। क्योंकि आप भी थोड़ा करिए ना यार, निवेदन है। आप चाहोगे तो आराम से हो जाएगा। 400 बच्चे देख रहे हैं, 300 बच्चे देख रहे हैं, अगर ये दो दो लोग को भेजेंगे, वो दो दो लोग को भेजेंगे, हो जाएगा। आप इसे शेयर जरूर करना, चाहे कोई देखे या ना देखे। व्हाट्सएप पे भेजो जबरदस्ती, अपने व्हाट्सएप स्टेटस में सभी लगाएंगे इस सेशन को। मैं ये सब बिल्कुल घोल के पिला दूंगा, विश्वास मानिए मेरा। लेकिन मेरा विश्वास बना के रखिएगा, शेयर करिएगा खूब क्लास को हर जगह। चलिए अगला 12 नंबर चैप्टर क्या पढ़ेंगे आप? सिंपल इंटरेस्ट के बाद मेरे भाई आप लोग पढ़ेंगे अनुपात समानुपात, रेशियो एंड प्रपोर्शन, ऐसे कुछ बोलते हैं इसे। P R O P O R T I O N, अनुपात समानुपात। इनके बारे में कुछ बताऊं क्या आपको? अनुपात समानुपात का थोड़ा परिचय देना पड़ेगा क्या? क्यों भाई? हाँ, अनुपात समानुपात सुन लीजिए आप लोग, थोड़ा सा सुन लीजिए। इधर मैं मिटाता हूं। देखिए इसमें बहुत तरह के क्वेश्चन आते हैं। जैसे अगर मैं कहूं कि एक रुपया और बीस पैसे को अनुपात में बदलिए, एक रुपया और बीस पैसा, यानी दोनों अलग अलग है, ठीक है। एक रुपया और बीस पैसा, इन दोनों में क्या अनुपात होगा? तो मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं, अभी तो मैं पढ़ा नहीं रहा हूं, ट्रेलर बता रहा हूं, पाठ्यक्रम समझा रहा हूं। अनुपात हमेशा समान राशि में होता है, यानी अगर खेत जोतने की जोड़ी बनानी है तो बैल बैल की जोड़ी बनती है, ये नहीं कि बैल के साथ गधा नाद दोगे या बैल के साथ बकरी नाद दो, तो ऐसी जोड़ी नहीं बनती है। तो वैसे अनुपात में हमेशा एक समान राशि में अनुपात होता है। जैसे एक रुपया और बीस पैसा, इनमें अगर अनुपात निकालना है इनमें अगर अनुपात निकालना है तो दोनों को पैसे में चेंज करोगे या रुपया में, तो इसको पैसे में कर लेंगे तो सौ पैसा, यानी सौ पैसा का अनुपात होगा बीस पैसा के साथ। समझ में आया ना मेरे भाई? ये भी समझ लो, अनुपात का मतलब भाग होता है। जैसे सौ बटा बीस, ये पी साथ में लगा दो, पी मतलब पैसा। इस अनुपात का मतलब यही होता है। इनको जीरो से जीरो काट दो, दस बटा दो आया ना, ये काट दो पाँच आएगा, नीचे एक, यानी पाँच बटा एक, पी लगा दो। फाइनल में फाइव रेशियो वन, यानी पाँच और एक का अनुपात आएगा। ऑलराउंडर समझ में आ रहा है? काव्या जी वेलकम, बहुत बहुत स्वागत है आपका PVRstudy में। आपका अपना चैनल है ये, बिल्कुल शर्माने की बात। चलिए फटाफट लिखिए, ये मैं आपको पाठ्यक्रम समझा रहा हूं कि पढ़ना क्या क्या है। अनुपात के बाद मैं आपको मिश्र समानुपात पढ़ाऊंगा, उम्र से संबंधित क्वेश्चन पढ़ाऊंगा। क्लास बहुत लंबी हो रही है, मैं थोड़ा बोल देता हूं अब आगे के चैप्टर, आगे के चैप्टर में बोल दे रहा हूं, सुन लीजिए क्या क्या पढ़ना है। आज़ादी महोत्सव के इस नए बैच में जीरो लेवल से आप क्या क्या पढ़ेंगे, मैं इस क्लास में वही डिस्कस कर रहा हूं। अब तक मैंने बारह चैप्टर डिस्कस कर दिए, इसमें मुझे पढ़ाना है कम से कम तीस चैप्टर। और आगे सुन लीजिए, अनुपात समानुपात पढ़ने के बाद आप मिश्र समानुपात पढ़ेंगे, मिक्स्ड प्रपोर्शन। भाई इंग्लिश में प्रपोर्शन है तो बोलते हैं यार, क्या बोलते हैं इसे, जो भी होगा, या चैन रूल भी इसी में रहेगा। इसके बाद आप एज रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ेंगे, एज रिलेशन, उम्र से संबंधित क्वेश्चन। जैसे कहा जाए कि भाई फलाने की मम्मी की बेटी का पति की बुआ का फूफा तुम्हारा क्या लगे, मतलब फलाने का क्या लगे। हुई ना बात रीजनिंग वाली, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा, इसमें इसका बिल्कुल छोटा कॉन्सेप्ट होगा रीजनिंग की शुरुआत वाला, उम्र से संबंधित क्वेश्चन। इसके अलावा इसमें और भी क्वेश्चन ऐसे होंगे, जैसे कहा जाए कि मोहित की उम्र उसके पिता की उम्र की आधी है, तो बताइए यदि मोहित के पिता की उम्र 128 साल है तो मोहित की उम्र कितना होगी। बहुत आसान है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आएंगे, थोड़ा सा मैं अलग बता रहा हूं, लेकिन जब पढ़ाऊंगा तो सब बेहतरीन समझ में आएगा। आगे इसके बाद आप लोग मिक्सचर पढ़ेंगे, मिक्सचर और एलिगेशन, मिक्सचर और एलिगेशन पढ़ेंगे इस चैप्टर के बाद में, यानी मिश्रण पढ़ेंगे। फिर आप एवरेज पढ़ेंगे, एवरेज मतलब औसत। औसत का एग्जाम्पल ऐसे समझ लीजिए, कि मैं भैया प्रयागराज से अपने होम टाउन सुल्तानपुर के लिए निकल लिया अपनी दुपहिया गाड़ी से, धुक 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 धुक। सौ किलोमीटर मान लीजिए कि पयागीपुर है, सुल्तान मतलब प्रयागराज से सुल्तानपुर का पयागीपुर चौराहा सौ किलोमीटर है। सौ किलोमीटर में मैं स्टार्टिंग से दस किलोमीटर पैंतीस की स्पीड में गया, उधर जाकर के हाईवे मिल गया फोर लेन, उधर मैं पचहत्तर की स्पीड से गया मान लीजिए पैंतालीस किलोमीटर, बाकी का जो पैंतालीस बच रहा है वो मैं तीस की स्पीड में गया। तो आप बताओ एवरेज में कितने की स्पीड में गया? एवरेज कैसे निकालोगे कि भाई मैं तीन अलग अलग दूरियाँ तीन अलग अलग चाल से मैं तय किया, तो हमारी औसत चाल क्या होगी? ये आप लोग एवरेज वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। कहाँ पढ़ेंगे? एवरेज में। आलोक जायसवाल, कुछ समझ में आ रहा है कि केवल समीक्षा ही देख रहे हो? हम्म, आगे बढ़े। अगला एवरेज के बाद आप पढ़ेंगे काम, समय और मजदूरी, time work and wages, time work and wages, जिसे आप समझ गए कहने क्या बात है, ठीक है। इसके बाद आप पढ़ेंगे रेलगाड़ी और समय, यानी टाइम एंड ट्रेन, मैं ये भी पढ़ाऊँगा बिल्कुल बेसिक जीरो लेवल से। उसके बाद नाव और धारा, फिर आप पढ़ेंगे समांतर श्रेणी वाला चैप्टर, संख्या श्रेणी, ठीक है। इसके बाद घुस जाएँगे हम लोग ज्योमेट्री में। ज्योमेट्री में आप पढ़ेंगे एरिया एंड पेरीमीटर, परिमाप और क्षेत्रफल, ट्राइंगल यानी त्रिभुज, क्वाड्रेटरल मतलब चतुर्भुज, फिर हम आपको पढ़ाएँगे सर्कल मतलब वृत्त, ठीक है। ये मैं आपको पढ़ा रहा हूं, बता रहा हूं कि आप क्या-क्या पढ़ोगे। ज्योमेट्री को दो भाग में पढ़ाएँगे, पहले भाग में इतना, सेकंड भाग में आपको घन और घनाभ पढ़ाएँगे, बेलन, शंकु, गोला, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप पढ़ेंगे आजादी महोत्सव के इस नए एपिसोड का जो एक नया बैच शुरू हो रहा है, समझ रहे हैं ना? उम्मीद है आप समझ गए होंगे। इस सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और ये ट्रेलर भी आप समझ गए तो कल से रात नौ बजे आप लोग जरूर जुड़ें हमारे साथ। अपना और अपनी वाली का ख्याल रखिएगा, अपने वाले का भी ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में रात दस बजे से। बहुत बहुत थैंक यू. अब गलत मतलब मत निकालना इसका, थोड़ा सही पॉजिटिव सोचना।